हेलो गाइज तो क्या से आप लोग उमीद है ठीकी होईएगा चलिए तो स्टार्ट करते हैं फंडामेंटल आफ पार्टनर से तो देखिए आज हम लोग को इसमें पढ़ना है मीनिंग फीचर्स और लाइबलिटीज और पार्टनर और पार्टनर्शिप डीड तो यही आज चार टॉपिक आज हम लोग कवर करेंगे इस वीडियो में और इसी के साथ चलिए शुरू करते थो गाइस चलिए देखते हैं डेखते हैं फेरा घरेलू बहसा में तो माले जो कि किसी फ्रेंड केहां दावट में हम लोग को जाना है मुरगा तोरने के लिए, तो चलते हैं उस फ्रेंट के हां, तो फिर जाएंगे किस चीज से, बाइक से जाएंगे, बाइक में पेटरॉल लगेगा, और पेटरॉल फिर डालेगा कौन, माल लिजी आपका बाइक है, तो पेटरॉल तो मैं ही डलाउंगा, तो दोनों दोस्त मिल के क्या करते हैं कि आप रा extended और मनेब पिट्रॉल निकालता हूं दोनों आदमी डालते हैं उसमें और फिर जाते हैं तो जाने के साथ वहां पे क्या फाइदा होगा कि हम्लोंकों मुर्गा तोरने को मिलेगा अब मुर्गा तोरने को मिलेगा फिर वहां से आना भी है। इस ठंडी में जाना और आना दोनों एक एक आदमी तो कर नहीं सकता है तो आप जाते वक्त ले जाएगा बाइक और आते वक्त मैं ले जाओंगा तो यह जो पूरा whole transaction जो हुआ आपका बाइक लेना मेरा petrol डालना फिर आपका ले के जाना फिर वहाँ खाना और फिर वहाँ से आना यही पूरा process है partner से अब इसमें देखिए थोड़ा सा समझते हैं आप इसको account के भासा में है क्या जो आप बाइक निकाले वह एक तरीके से हम लोगा investment है मैं भी जो पिट्रॉल डाला वह भी मेरा investment है और साथ में जो वहाँ पर हम लोग मुर्गा तोरे वह हम लोगा profit है और साथ में जब हम फिर आप जो लेके गया थे वह भी एक तरीके का investment है वह आपका मेहना था और मैं जो चार या दस या उससे ज्यादा कुछ पार्टनर मिल करके हम लोग एक बिजनस स्टार्ट करते हैं और बिजनस स्टार्ट करने के बाद उस बिजनस को मेहनत करते हैं उस बिजनस के पीछे और बिजनस को एक मुकाम पे ले जाते हैं और जब मुकाम पे ले जाते हैं तो उससे क को पूरे इसी को हम लोग को study करना है इस partnership accounting में तो चलिए थोड़ा सब book language में देख लेते हैं आखिर है क्या book भी तो पढ़ना थोड़ा बहुत जरूरी है तो देखिए according to partnership act 1932 partnership act 1932 में हुआ था बना था partnership act 1932 जिसके according partnership का definition है और relationship से between two or more person जैसा मैंने कहा था दो या दो से अधिक हूँ have agreed to share profit of a business माली जेक बिजनेस है तो उस बिजनेस का जो profit होगा वो तो हम लोग सब share करेंगे carried by all or anyone of them acting for all मतलब कि या तो वो एक आदमी चलाए या तो सारा का सारा चलाए लेकिन उसमें जो profit होगा मेन चीज profit profit of the business profit को हम लोग share करेंगे तो बस यही profit को जो share करने का तरीका है यही है partnership और इसी तरीके को इसी पूरे whole को हम लोग partnership accounting से जानते हैं तो चलिए आप देखते हैं थोड़ा सा features of partnership तो देखिए features जो definition है वही को कुछ पॉइंट काट के हमने features में डाला है देखिए two or more than two on a same way चीज़ वहाँ पर जो लिखावाद था definition में दो या दो से अधिक ओनर होंगे मतलब दो या दो से अधिक ओनर या partner भी बोल सकते हैं partners और दूसरा existing of business lawful देखिए मतलब सबसे पहली बात है partnership होने के लिए एक business तो होना होगा अब जैसे कि जो मैंने बताया था कि हम दोनों चलेंगे दावत में मुर्गा तोरने के लिए तो एक तो गोल था ना कि मुर्गा तोरना है तो बस और जाना है कहां जाना तो दावत में तो बस existence of business तो वही business होना बहुत ही जरूरी है और देखिए lawful अब यह नहीं है कि गन का smuggling करने के लिए business कर लेंगे तो हो जाएगा business नहीं वह illegal हो जाएगा अगर हम किसी भी आप जैसे बिहार में दारू बंद है अब दारू का बिजनेस अगर करने के लिए हम लोग partnership करेंगे तो थोड़े होगा नहीं नहीं होगा तो अन lawful होना बहुत ही जरूरी है इसलिए मैंने यहां पर लिखा है existence of business और lawful और तीसरा carrying of business by all or any one of them acting for all मतलब वहां पर लिखावा जाना या तो कोई एक चलाए सब के आवेज में या फिर सारे के सारे चलाएं तो बस यहीं है तीसरा और फोर्थ देखिए फोर्थ में क्या सेरिंग और प्रॉफिट और लॉस सबसे पहले देखिए जैसे कि हम दोनों जब गये थे दावत में जब जा रहे थे तो उसमें कुछ लॉस हुए थ जैसे कि बाइक का डिप्रिशेशन और पेट्रॉल तो लॉस को भी हमने बाटा और प्रॉफिट जो हुआ वहाँ पे जो हम लोग खाए मुर्गा तो रहे वह भी हमने बाटा तो वही है सेरिंग और प्रॉफिट और लॉस और देखिए लास्ट बट नॉट लीस्ट अनलीम अनलीमिटेड होते हैं कि इसलिए होते हैं क्योंकि दिए पार्टर्स जो भी है जब भी partnership firm चलता अगर खुदा ना खासता वो अगर partnership firm loss में हो गया तो जितना भी loss हुआ है अभी तक का जितना भी liability बचा हुआ है सारा का सारा liability सारे partner में उसके capital के हिसाब से सब जाएगा तो इसी लिए हम इने यहां पर लिखाया unlimited liability क्योंकि partnership firm में liability unlimited है इसी लिए यह पॉइंट मस्ट है unlimited liability चलिए देख लेते हैं थोड़ा थर्ड टॉपिक liability of partnership तो देखिए liability क्या होता है में मेरे कोर्डिंग तीन ही में liability है पार्टनर के पहला कि partner अगर कभी भी बिजनेस firm का सेम बिजनेस अगर कर लेता है outside of the form example के तोर पर इस मार्कर का company partner हम दोना है मतलब हम दोनों साथ मिलके एक फ़र्म चला रहा है जिसमें यह मार्कर प्रोडिउस्ट हो रहा है ठीक है और सेम सेम बिजनेस में अगर कर लेता हूं बाहर जाके मतलब कोई और मैं मार्करी बन बना रहा हूं ठीक है तो उस Marker मतब मेरा जो बिजनेस बला है form जिसमें में मार्कर बना रहा हूं उस पर्म का सारा का सारा profit मेरे और आपके जो पार्टर सी बाले फ़र्म है उस फ़र्म में सारा का सारव चले जाएंगे यह हुआ पहला liability अब पार्टन और दूसरा liability यह रह अगर हम किसि और जगा पर कुछ यूज कर். तो उसका जो भी मंट्रेशन आएगा यानी कि जो भी उससे प्रॉफिट होगा वह प्रॉफित अगर मैं अपने पास रख लेता हूं तो वह मिना वह भी प्रॉफित फॉर्म का ही होगा यह हुआ हमारा सगेंड लाइबलीटी पार्टनर का कि जो भी उस फॉर्म के हैजब अगर हम कमाएं तो वह फॉर्म का ही होगा और तीसरा अलिमिटेर लाइबलीटी जो मैंने उसी समय एक्स्प्लेइन किया था अगर पार्टनर में कुछ भी अगर की यह है। नहां का लास्ट इस वीडियो का लास्ट का नहीं यह एग boa लेंटरशीव है जैसे मलिये चार पार्टनर है तो छारों पार्टनर का ये agreement है ठीक है तो इस दीट में अखिर यह है क्या समझ गहें कि agreement है अब देखिए क्या ये जरूरी है का फर्म में क्या ये जरूरी एक्दम मतलब वोट नहीं हो सकता है क्या ये रीटेंज जरूरी है क्या ये बहुत सारे बात चल रहे होंगे ब्रेन में तो चलिए सब को क्लियर क्लियर करके छाटते चलते हैं देखिए पार्टनर्शिप डीड तो ये तभी फर्म में एकदम मस्ट कंपल सरी है जब हम लोग अपने फर्म का रेइस्टेशन करवाते हैं तो पार्टनर्शिप एक 1932 के हिसाब से कोई भी फर्म को रेइस्टर्ड होना चाहिए चाहिए मतलब यह जवी नहीं है कि रेइस्टर्ड कि मानना ही पड़ेगा अगर हम नहीं कराते हैं तो कोई वाzen नहीं कर आदो नुक्सान क्या है अपसर वहले कराते हैं अब बताई आज के जमाना में 100 क्या को यह यह है तो लेकिन गवर्णमेंट बोलती है कि नहीं अगर आपको पार्टनर्शिप फर्म में अगराना है तो सौर कि शौर से अगर ऊपर का अगर आपको अगर आपका ट्राण्जक्शन है और तब अगर आपको केस करना तो आपको registration करना compulsory है तो registration करने के लिए हम लोग को चाहिए partnership deed partnership deed मतलब agreement और देखिए partnership deed में होता क्या क्या है name of the partner name of the form and partners मतलब की form का नाम और partner का नाम एकदाँ must है दूसरा commencement of and duration of the form मतलब की कब मेरा बिजनेस शुरू हुआ और मेरे बिजनेस का duration क्या है मेरे फॉर्म का duration क्या है कब तक मेरा फॉर्म चलेगा थर्ड पार्टनर्स क्यापिटल आप मान लिजिए कि में 4 15 पार्टनर्नर तो सब जब जुडेगे एक साथ तो तो कुछ ना कुछ तो सब कापिटल देंगे अब सब अगर कापिटल देंगे तो कितना कितना अमाउंट में कैपतल दीए सब का लिखना तो पड़ेगा तो वही लिखेंए हम लोग gonna तो हम और आड़ानमा कार्टनर से चाप्टल में अगे फॉर्थ म्लाइट एक प्रॉफिक वैइस सेरिंग रेशियो जैसा की मैं ने बताया था कि प्रॉफिक तो सेर करना दोना पर हुगा तो प्रॉफिट थे रहोगा या तो कुछ ना कुछ तू रिसियों में रहोगा वही रिस्क्राइट को हम लोग यहाँ लिखते हैं पांतिबिट में एक पाटनर यह दो पार्टनर में मुलिजwritten पाटनर एक लाग रुप्य लगाया रोगाया तो अगर दोनों अगर कुछ पीज़ों पारृफिट रिटी डिए सो भी तो डिफरेंट होगा दोनोंका प्रॉफिट टोस्टीरिंग रिश्यों क्या होगा और दीविए, rate of interest on drawing, capital, loan, मðतलब अगर drawing partner निकालता है, या फिर capital पे कोई interest देना है, या फिर loan पे कोई interest देना है, तो वो सब हम लोग को इसमें mention करना परेगा partnership deed में, अगर हम partnership deed बनाते हैं तो, और 6th point, salary of partner if any, इफ एनी यह इफ एनी आपको बुक में तो नहीं मिलेगा लेकिन मैं लिखाऊं इफ एनी क्यों अगर माल लिजे कि सालरी और पार्टनर अगर हम कोई पार्टनर जैसे की था डिफिनिशन में कि एक्टिंग फॉर ओल कोई एक पार्टनर अगर सब के लिए काम करता है तो उसक लिए जो पार्टनर ऑप त्यप्तित आज करते है अगर डे रहे तो इसमें लिखेंगे नहीं दे तो फिर कोई बातनीकर अज वहलए नेचर आ जो बदेशनस हम दो मिल below बिजनास पोन करेगी सर्विस देगी कि जो भी करेगी वो हम लोगो इसे में लिखना परेगा य OFFICER का नेचर क्या है देखिए एड पॉइंट एक अटिंग PSY film अब देखिए हम अपने फॉर्म का accounting पीरियोड क्या रखना चाहते हैं अगर मैं लीजिए हम लोगा अपने फर्म का accounting करना चाहते हैं जन्वरी तू दिसबर तो वह को मेंटन करना होगा अगर माल लिजे हम लोग अपना रखना चाहते हैं अप्रील to March तो हम लोग को वो रखना होगा लिम मेंचन करना होगा और सबसे most important point अगर माल लिजिए हम लोगों को अपना accounting period छे ही महीने का रखना होगा वो भी mention करना परेगा अगर तीनी महीने का तो वो भी अगर साल बर का तो वो भी यह में accounting period कि हम लोग कितना month का या कितना year का term बनाना चाहते हैं और 9th point duration of the partnership duration मतलब वही हो गया कि जैसे आपको था duration of the form वहीं सेम चीए donation of the partnership अब जैसे लेकिए फॉर्म का duration तो हो सकता है ज्यादा होगा लेकिन partnership में आमाल लिजे कि चार partner है ठीक है तो चार partner में दो partner बोला कि भाई हम कुछी समय के लिए माले दो से तीन साल के लिए तो वह हमको mention करना पड़े कौन-कौन पार्टनर दो साल के लिए कौन को पार्टनर थीन साल के लिए तो वो ची हम लोगों को यहां पे mention करना पड़ेगा और लास settlement of the dispute settlement of dispute अब देखिए settlement of dispute क्या है अगर माल लिजिए कि चारो partner में partner सी बना हुआ है फिर भी अगर जग रहा हो जाए माल लिजिए कि कोई एक partner कुछ क्यों कर दे फॉर्म के साथ या उसके वजह से फॉर्म का reputation खड़ाब हो रहा है या उसके वजह से कुछ व्मुश ऐसा हो स्वारा है जो कि form को लॉस में से अगर एक वज़़ よ का लॉस लग रहा है तो उस एक को हटाएंगे या हुसरो को सब्सक्राइब कर रहेंगे तो हमको प्राफिट नहीं मिल गौर्मेंट फर्म को बैंट बीन तो उस प्रेस में कि फिर किसका अलॉष का टो फौर्थ पार्टन के ज्याधा लॉष हो het तो वह सब चीज को हम लोग कि कैसे क्या होगा किसके वज़़पस से होगा वो आ którą the सेटल्मेंट औप डिस्प्यूट में लिखते हैं अब देखिए क्या पाटनर्शिप डीड रीचेन मोस्ट है तो जैसे मैंने पहले ही बता है कि यह पाटनर्शिप डीड तभी हम लोग लिखते हैं जब हम लोको फॉरम को रइस्टर कराना होगा ठीक है और देखिए पाटनर अगर पार्टनर्सीब डीड नहीं है तो हमेशा कोई भी पार्टनर एक करोर लगाता है एक पार्टनर एक लाख लगाता है तो भी अगर पार्टनर्सीब डीड नहीं है तो सारा प्रोफिट इक्वाली सेर होगा लोन पे सिर्फ छे परसेंट ड्राइंग पे कुछ नहीं कोई इंट्रेस्ट नहीं ड्राइंग पे जितना ले जाना भाईया ले जाओ कोई इंट्रेस्ट नहीं लगेगा क्यापीटल पे कोई इंट्रेस्ट नहीं भले एक करोड़ी क्यों लगाया हो और हम एक ही ला क्यों लगा हो कोई इंट्रेस्ट किसी को भी नहीं बिलेगा कोई भी प यहां तक अगर आप पहुँच गया है तो मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें क्योंकि उमीद है कि यह वीडियो आपको पसंद रहा होगा और यहां पर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को रिविटिंग कॉमर्स क्लासेज जो कि यहां पर देखिया आपको एक लोगो बन रहा होगा रिविटिंग कॉमर्स क्लासेज का और गाईज अगर अभी तक आप मेरा NPO का वीडियो नहीं देखिया है तो यहां पर देखिये NPO का वीडियो का थमनेल चल रहा है तो आप जाके उस पर जाके देख सकते हैं मेरे वीडियो को और गाईज सब्सक्राइब करना ना भूले और घंटा बजाना ना भूले